राम के नाम पर वोट मांगना सही है?
राम के नाम पर भीख मांगता है लोग, भगवान के नाम पर दे दे बाबा, नहीं मांगता है तो भग, भग, भग सुनिए, भगवान के नाम पर भीख मांगते हैं लोग, वोट मांगे तो क्या मांगे?
मांगता है तो वोट मांगना। हम्म।
आपको सच जानना है कि एजेंडा समझना है, सुनना है, माहौल बना तो सच है कि फिर से मोदी प्रधानमंत्री बन रहे हैं।
ना सच बताइए, सच बताइए। अब
राम मंदिर के नाम पे वोट पड़ेगा, जबरदस्त पड़ेगा।
जबरदस्त
जैसे पिछले बार जो हुआ था पाकिस्तान और भारत के नाम पर, उसी तरह का माहौल रहेगा।
हम्म।
विपक्ष सीरियस नहीं है, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है। अशोक सम्राट हुए महान, तो बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किए, कई स्तूप बनवाए हजारों की संख्या में।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो मोदी की सत्ता है, तो अपने धर्म का प्रचार प्रसार करेगा। ये तो खेल है, शुरू से ही चलते आया है, राजनीति है।
विपक्ष के पास कोई एजेंडा होना चाहिए ना भाई कि इस चीज का काट क्या है, क्या
विपक्ष को विपक्ष को फिक्र है इसका कि हमको चुनाव लड़ना भी है। छः हज़ार रुपया महीने जिसकी आय है उसको दो लाख रुपया मिलेगा। सबसे पहले नीतीश कुमार को चुल्लू भर पानी में डूब जाना चाहिए। चुल्लू भर पानी में मोदी जी कूद जाएं, हाँ, कि उनके प्रधानमंत्री रहते हुए bihar जैसे राज्य में एक करोड़ लोग छः हज़ार से भी कम कमाता है महीना में।
कूद जाए, लेकिन
इतिहास देखिए, धर्म के नाम पे अनेकों लड़ाइयाँ हुई है और लोग खुशी खुशी जान देते हैं।
बिल्कुल।
जैसे देश के लिए लोग जान देते हैं ना, तो गर्व महसूस करते हैं।
धर्म हम्म।
तो आज भी गांव में जाके देखिए, धर्म के नाम पर कुछ भी करने के लिए लोग तैयार रहते हैं।
2024 के लोकसभा चुनाव आने से पहले भारतीय जनता पार्टी अपना पूरा रणनीति तैयार कर ली है कि कैसे हमको 2024 का लोकसभा चुनाव जीतना है। खूब ज़्यादा प्रचार प्रसार हो रहा है राम मंदिर को लेकर के। देश के कोने-कोने से जो वीआईपी लोग हैं वो सब कोई पहुंच रहे हैं और इसी पर विपक्ष के जो नेता है वो खूब ज़्यादा प्रचार प्रसार का विरोध कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि राम के नाम पर ये लोग जो वोट ले रहे हैं, ये एक तरीके से कहा जाए तो भारतीय जनता पार्टी अपना रणनीति तैयार कर रहा है अपना वोट लेने के लिए। हमारे साथ में वेद प्रकाश जी हैं। वेद प्रकाश जी से जानते हैं कि ये राम के नाम पर वोट मांगना सही है?
राम के नाम पर भीख मांगता है लोग, भगवान के नाम पर दे दे बाबा, नहीं मांगता है तो भग, भग, भग सुनिए, भगवान के नाम पर भीख मांगते हैं लोग, वोट मांगे तो क्या मांगे?
मांगता है तो वोट मांगना। हम्म। वोट मांगना लाजमी है,
अब, अब देने वाला समझे, मांगने के भगवान के नाम पर कुछ मांग ले रहा है।
तो ये ठीक है? आपको लग रहा है कि राम के नाम पर वोट मांगना सरकार का काम है कि मंदिर बनाना कि नौकरी देना?
सरकार का जो काम सरकार करती कहाँ है? जब जनता इसी में खुश है कि हमको मंदिर मिले।
हम्म।
देखिए, मंदिर ये सब बड़ा सेंसिटिव मुद्दा है। जनता जो है धर्म के नाम पर, इतिहास देखिए, धर्म के नाम पे अनेकों लड़ाइयाँ हुई है और लोग खुशी खुशी जान देते हैं।
बिल्कुल।
जैसे देश के लिए लोग जान देते हैं ना, तो गर्व महसूस करते हैं।
धर्म हम्म।
तो आज भी गांव में जाके देखिए, धर्म के नाम पर कुछ भी करने के लिए लोग तैयार रहते हैं।
तो आप कह रहे हैं कि जनता खुश है, तो आप भी एक जनता है, क्या आप खुश हैं राम के नाम पर वोट जो मांग रहा है?
हम तो नास्तिक आदमी, हमको तो हम तो धर्म और ये भगवान विश्वास नहीं। लोग जो विश्वास करते हैं उनकी बात हम कर रहे हैं, हम अपनी बात छोड़ दीजिए।
हम्म।
जो लोग धर्म में विश्वास करते हैं, भगवान में विश्वास करते हैं, वो लोग भक्त होते हैं और भग उन वो नहीं देखते हैं क्या कौन क्या कर, हमारा धर्म बड़ा हो रहा है, धर्म की रक्षा हो रही है। जिस तरह से प्रोपगेंडा फैलाया गया कि bjp और मोदी जी ही धर्म की रक्षा करेंगे, और ये लोग करते रह गए, ये लोग तमाशा देखते रह गए। ये सब कांग्रेस के जितने भी पाप हैं वो सब पाप निकल रहा है।
हाँ। क्या मतलब कांग्रेस की क्या पाप मतलब एम
क्या गया था ताला खोलने ayodhya में राजीव गांधी, तो किसका पाप है ये सब?
राजीव।
काल बाबा नवाबी दिखाने गए थे आप, तो कांग्रेस का ही पाप है जी। आप एक कांग्रेस एक धर्म को लेके चलती है, मुस्लिम के फेवर में कुछ ज़्यादा ही प्रो मुस्लिम हो जाती है कई बार कांग्रेस होती है, तो bjp को मौका मिल जाता है कि आप प्रो मुस्लिम बनते रहिए, हम प्रो हिंदू बनते हैं, देखिए फिर खेल
हाँ। और एंटी और bjp तो है। तो ये बात ठीक है, लेकिन एक बात बताइए कि प्रो हिंदू बन जाना और उसके बाद में हिंदू के,
बैलेंस करके चलिएगा जी।
तो bjp कहाँ बैलेंस करके चलती है? मुसलमान
नहीं, दोनों वही, दोनों दो कांग्रेस का भी पाप है, ये तो है ही है,
bjp भी पाप कर रही है।
और क्या है।
राम के नाम पर जो जिस तरीके से आज प्रचार प्रसार किया जा रहा है, आखिर में वहां पे सेल्फी पॉइंट लगाने की क्या जरूरत पड़ रहा है? मान लीजिए लोग राम जी के पास जा रहे हैं तो हाँ, हम्म,
एक बात बोलते हैं आपको, ये होते आया है, होते रहेगा। जैसे अशोक सम्राट हुए महान, तो बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किए, कई स्तूप बनवाए हजारों की संख्या में।
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
तो मोदी की सत्ता है, तो अपने धर्म का प्रचार प्रसार करेगा, ये तो खेल है, शुरू से ही चलते आया है, राजनीति है।
विपक्ष के पास कोई एजेंडा होना चाहिए ना भाई कि इस चीज का काट क्या है, क्या?
विपक्ष को विपक्ष को फिक्र है इसका कि हमको चुनाव लड़ना भी है, कहाँ फिक्र है?
बिल्कुल।
ये लोग अपने, अरे ममता बनर्जी अभी कुछ दिन पहले एक बयान दी कि सीपीआईएम आतंकी संगठन है, बोली है ना।
भारत में आए, हम्म, बिल्कुल, आज से छः सात दिन पहले का बात है।
सीपीआई के साथ bihar में वामपंथी दलों के साथ bihar में सरकार चल रही है महागठबंधन की, कांग्रेस की, हम्म, jdu भी है, लालू जी की पार्टी भी है, और सीपीआईएम के साथ वहाँ चुनाव कांग्रेस लड़ी बंगाल विधानसभा, हाँ, इंडिया गठबंधन में भी, तो अपने गठबंधन के की पार्टियों को आतंकी संगठन ममता बनर्जी बोल रही हैं।
हम्म, इंडिया गठबंधन
अब मंदिर वाला ये आंधी है, हल्के में नहीं लीजिए।
क्या लग
एजेंडा वाला पत्रकार हम नए हैं, हैं एक दो गो चैनल है, बहुजन में भी ऐसे पत्रकार हैं कि नामा ने छोड़ दीजिए कि यूपी में जाएंगे तो कहेंगे कि योगी जी हार रहे हैं, अब पता चला योगी जी फुल पूरी तरह सरकार आ जाएगी।
कितना कितना बताइए ना, नामों बताने में कि हाँ,
तो ऐसा नहीं है। अगर हमको ये कहिए कि ये कहिए कि भाई सपा जीत रही है, चाहे राजा जीते, तो बोल देंगे तो बोल देंगे, लेकिन जब रिजल्ट आएगा तो ये कहेगा ved prakash गलत बोल रहा था।
गलत रिपोर्टिंग की है
हाँ, गुजरातों जाके मोदी खरा रहे थे, bjp खरा रहे थे, ऐसे ऐसे बहुजन समाज के भी पत्रकार। आपको सच जानना है कि एजेंडा समझना है, सुनना है, माहौल बना, तो सच है कि फिर से मोदी प्रधानमंत्री बन रहे हैं।
ना, सच बताइए, सच बताइए। अभी जो माहौल है इस हिसाब से कितना, हाँ अभी जो ना ठीक है, पीछे वाला लाइट आ रहा है, ठीक है।
हम्म, एक चीज इधर देखिए, हाँ लाइट वाइट नहीं आई तो लाइट बढ़िया से आएगा। अच्छा पीछे, हाँ सुनिए, नीतीश कुमार की पार्टी का एक विधायक हैं गोपाल मंडल, क्या बोले, खड़गे तड़गे बोल दिए ना।
हम्म, हम्म,
खड़गे के सामने क्या औकात है गोपाल मंडल की?
अरे खड़गे के सामने गोपाल मंडल की क्या हैसियत है? खड़गे राष्ट्रीय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, और ये थर्ड क्लास पार्टी के विधायक हैं गोपाल मंडल जदयू के। तो गठबंधन अपने में लड़ रहा है भैया,
बात तो सही है।
इंडिया अपने में लड़ रहा है। नीतीश कुमार, लालू जी, लालू जी को नीतीश कुमार ब्लैक कर रहे हैं, लालू यादव को नीतीश कुमार ब्लैकमेल कर रहे हैं, ममता बनर्जी वाम दल को आतंकी संगठन बता रहे हैं, गोपाल मंडल, हाँ गोपाल मंडल खड़गे तड़गे बोल रहे हैं,
कमलनाथ उधर, कमलनाथ akhilesh फकलेश बोल रहे हैं।
कमलनाथ akhilesh फखलेश बोल रहे हैं। तो ये लोग अपने में लड़, ये लोग गंभीर नहीं है। एकदम गंभीरता से बोलते हैं हम कि इंडिया अलायंस वाली कोई भी पार्टी गंभीर नहीं है चुनाव लड़ने के लिए, कोई भी सीरियस नहीं है।
2024 में जो माहौल है अभी, तो भारतीय जनता पार्टी का कितना सीट आएगा अगर अभी राम मंदिर को लेकर के देखा जाए?
हम्म। पिछला सारा रिकॉर्ड टूटेगा इस बार, जो हम स्थिति देख रहे हैं।
इतिहास लिखाएगा।
तो ये लोग अब एक चीज़ बतावें कि ये लोग सुस्ताइल है, एगो वो सब है ना कि हल्का रोटी खा के दौड़ लगाने वाले भाजपा, आ ये लोग भर भर ढेरा भात खैले है, तो क्या दौड़ेगा?
हम्म। रोटी वाला
दौड़ रहा है, आप लोग लड़ते रहिए आपस में
कुछ नहीं होने वाला है।
ना।
ठीक है, bihar सरकार जाति आधारित गणना कराया और उसके बाद में आप कह रहे हैं कि ये लोग कोई काम नहीं कर रहे, एजेंडा पर काम नहीं कर रहे हैं।
नीतीश को सुनिए, हम बता रहे, नीतीश कुमार जातीय जनगणना कराए और उसके बाद क्या बयान दिए लड़का लड़की वाला, तो जातीय जनगणना का मैटर डाउन हो गया और लड़का लड़की वाला पूरा हाईलाइट हो गया।
हम्म। फिर चौरानवे लाख भी तो दे रहे हैं, चौरानवे लाख परिवार को दे रहे हैं दो दो लाख रुपया, तो ये भी तो है, नौकरी दे रहे हैं।
कहाँ है media में खबर कहाँ है? अरे एक चीज़ बतावे, पैसा कितनों नीतीश कुमार के पास हो जाए, modi से ज़्यादा तो नहीं होगा।
हम्म। हम्म। नहीं होगा।
जितना बालू माफिया से पैसा नीतीश कुमार ले ले,
हम्म।
modi ज़्यादा पैसा नहीं होगा जो वहाँ अडानी अंबानी है, और यहाँ फलने ज़्यादा फलने ज़्यादा के घर में छापेमारी सीबीआई पहुँच रही है।
बिल्कुल बिल्कुल,
कतनो अमीर हो जाएगा तो कोई विधायक तो अंबानी हो जाएगा।
कभी नहीं होगा।
<coughs> तो टीवी को खरीद लिया गया है, media को, media में खबर है ही नहीं। छः हजार रुपया सालाना जिसकी आय है,
महीना का,
हाँ सॉरी, छः हजार रुपया महीने जिसकी आय है उसको दो लाख रुपया मिलेगा।
हाँ, हम्म,
सबसे पहले नीतीश कुमार को चुल्लू भर पानी में डूब जाना चाहिए कि बीस साल से आप मुख्यमंत्री हैं, आपके राज में छः हज़ार रुपया महीना कमा रहा है लोग।
रोज का दो सौ।
हाँ, दो सौ रुपया रोज, चुल्लू भर पानी है, नीतीश कुमार डूब जाइए उसमें। शर्म करिए कि हम अपने आप को आप विकास पुरुष कहते हैं। चौरानवे लाख लोग हैं ना,
चौरानवे लाख तैतीस हजार तीन सौ बारह।
एक करोड़, एक करोड़ लोग bihar में ऐसे हैं जिनकी कमाई महीने में छः हज़ार रुपये से कम है, ज़्यादा नहीं है।
कम है,
कोई दो हज़ार रुपये महीना कमा रहा है, कोई तीनों हज़ार कमा रहा है, कोई चारों हज़ार कमा रहा है, कोई पाँचों हज़ार। तो हाँ, तो ये बेशर्मी होगी कि हम चिल्ला चिल्ला कहेंगे कि हमारे राज्य में एक करोड़ आदमी पाँच हज़ार, चार हज़ार, दो हज़ार रुपया महीना कमाता है।
कोई नहीं हो कमा रहा है। तो modi जी भी तो यही कर रहे हैं ना भाई, अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त में राशन दे रहे हैं।
नहीं, आप बोले ना कि हम विकास पुरुष हैं, तो काहे का विकास पुरुष जब आपके राज्य में एक करोड़ यानी दस परसेंट के करीब लोग छः हज़ार से कम महीना में कमा रहे हैं और उसको कहे दो दो लाख रुपया देंगे तो दो लाख रुपया में कौन चीज़ हो जाएगा फिर?
हाँ, तो मोदी जी भी तो कर रहे हैं ना उसी हिसाब से भाई।
तो दोनों को शर्म आनी चाहिए, मोदी जी को भी चुल्लू।
तो कहिए ना कि नरेंद्र मोदी जी भी चुल्लू में, चुल्लू पर पानी में प्रधानमंत्री, इसलिए नहीं बोलिएगा आप।
अरे मोदी जी को तो पहले छलांग मारना चाहिए, कूदना नहीं चाहिए।
<laughs> तो चुल्लू पर पानी में छलांग कैसे
हाँ छलांग मारेंगे, चुल्लू भर पानी में मोदी जी कूद जाएं।
कूद जाए।
हाँ, कि उनके प्रधानमंत्री रहते हुए bihar जैसे राज्य में एक करोड़ लोग छः हज़ार से भी कम कमाता है महीना में।
लेकिन मोदी जी से तो बढ़िया काम bihar में हो रहा है ना। आप ये देखिए कि किस तरीके से अभी लोको पायलट का, हाँ।
देखिए एक चीज़ हम क्या बोले, सुनिए ना मेरी बात।
हाँ।
खूब नौकरी दे रहे हैं तेजस्वी, खूब नौकरी दे रहे हैं नीतीश कुमार, लेकिन प्रचार हो रहा है मोदी का, प्रचार हो रहा है राम मंदिर का।
हम्म, देखिए अभी भी गाना बज रहा है राम मंदिर का।
तो यही माहौल, यही जनता जो है, देश की जनता, उसको एकदम धर्म के नाम पर वोट ले लेंगे मोदी जी।
अब इस बार
राम मंदिर के नाम पे वोट पड़ेगा, जबरदस्त पड़ेगा।
जबरदस्त
जैसे पिछले बार जो हुआ था पाकिस्तान और भारत के नाम पर, उसी तरह का माहौल रहेगा।
हम्म,
विपक्ष सीरियस नहीं है, विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है, विपक्ष के पास जो मुद्दा है उस मुद्दा को उठा नहीं रही, bjp के पीछ पे विपक्ष वाले खेल रहे हैं।
चलिए, तो कुल मिलाकर के वेद प्रकाश जी का ये कहना है कि विपक्ष भले काम कर ले लेकिन इसके पास में media नहीं है तो इनका बात नहीं होने वाला है। राम मंदिर के नाम पर भारतीय जनता पार्टी को खूब ज़्यादा वोट मिलेगा और ज़बरदस्त तरीके से जीतेगा, क्योंकि विपक्ष के पास में कोई भी अभी मुद्दा नहीं है। नीतीश कुमार जो काम किए उस पर पूरा माटी लेप दिए हैं, अंत में वो बच्चा वाला जो स्टेटमेंट दिए उस पर माटी लेप दिए, ये सारा बात कह करके। आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।